Hey hello friends, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम एक gradient बनाएंगे। तो आपने बैकग्राउंड में ऐप्स में देखा ही होगा, कोई कोई भी ऐप्स जिसका Background Color आपने देखे होंगे कि डिफरेंट डिफरेंट कलर यूज़ हुए होते हैं उसके अंदर, ठीक है, कि ऊपर मतलब ये एक तरह का gradient यूज़ हुआ हो जाता होता है। तो कई बार हमको लगता है कि ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ से कोई इनसे डाउनलोड किया है, बट कई बार हम हम इसको खुद से भी क्रिएट कर सकते हैं। इस डिफरेंट कलर्स को एज ए बैकग्राउंड हम खुद से भी क्रिएट कर सकते हैं, और वो कैसे करेंगे, gradient के थ्रू। तो ये जो हमारी स्क्रीन का बैकग्राउंड होता है ना, कलर के कॉम्बिनेशन के साथ एक बैकग्राउंड बना दूंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं अपना प्रोग्राम। तो फ्रेंड्स ये देखो, ये हमारी स्क्रीन है। तो ये अभी एक जैसे कोई भी ऐप होती है, ठीक है, ये एक बैकग्राउंड है, ये अभी इसका बैकग्राउंड ब्लैंक है, ठीक है, मतलब कि इस पर कोई बैकग्राउंड नहीं लगा हुआ। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पे हम gradient background लगाएं, gradient कलर लगाएं इसका, ठीक है। तो वो कैसे लगाएंगे, हम एक बनाएंगे एक लेआउट, ठीक है। तो gradient एक फाइल बनाने के लिए ना मैं जाऊंगा अपने ड्रोएबल में, ठीक है। तो ड्रोएबल पे मैं करूंगा राइट क्लिक और यहाँ पे मैं क्रिएट करूंगा न्यू ड्रोएबल रिसोर्स फाइल। तो इसका मैं नाम दे देता हूँ बैकग्राउंड। ये मैंने कोई भी नाम दे दिया, बैकग्राउंड नाम दे दिया मैंने इसका, और मैंने कर दिया ओके, ठीक है फ्रेंड्स। अब ये देखो ये फाइल बन के आ गई। अब यहाँ पे हमने अपना मेन काम करना है। मैं पहले क्या करता हूँ, इसमें मैं इसकी जगह लगा देता हूँ शेप, ठीक है, शेप यूज़ करेंगे हम इसमें, ठीक है। अब हम इसके अंदर अपनी मेन coding करेंगे, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि हमने gradient यूज़ करना है डिफरेंट डिफरेंट कलर के लिए। तो यहाँ पे मैं टैग लगाऊंगा कौन सा, gradient नाम का। तो देखो gradient नाम का टैग आ गया, इसके अंदर सजेशन में आ गया, तो वो मैंने कर दिया ओके, ठीक है। ये gradient है। अब इस gradient के अंदर ही मैंने सारे code यूज़ करने हैं। अब gradient में देखो, पहले मैं देखो इसके अंदर ना जो हमने दो कलर लगाने होते हैं, ठीक है, तो जो अलग अलग कलर लगाते हैं हम, तो इसमें दो टैग होते हैं, एक होता है एंड कलर, एक होता है स्टार्ट कलर, ठीक है। ये दो टैग यूज़ होते हैं इसके अंदर। बट पहले मैं आपको बता दूंगा इन, कि इनका मतलब क्या होता है। इसमें ना इन दोनों का मतलब उल्टा ही होता है। आपने नॉर्मली सुना होगा एंड कलर जो होता है हमको नॉर्मली पता होता है कि वो एंड में लगता है, ठीक है। जो स्टार्ट कलर होता है वो स्टार्ट में लगता है। बट इस केस में क्या है कि जो एंड कलर है वो वो वाला कलर स्टार्टिंग में यूज़ होएगा और जो स्टार्ट कलर होएगा वो एंड में यूज़ होएगा, ठीक है। तो कैसे देखते हैं, तो यहाँ पे मैं सपोज डालता हूँ एंड कलर, ठीक है। तो देखो एंड कलर आया। अब इसमें मैं कोई भी कलर दे दूँ, इसको मैं प्रॉपरली कलर देने के लिए ना क्या करूँगा मैं, अगर हमको कोई कलर के इसमें कलर के code लगाने पड़ते हैं, तो code तो हमको पता नहीं, तो क्या करेंगे हम, हम चलेंगे गूगल पे और यहाँ पे लिखेंगे कलर code, ठीक है। कलर code करके हम सर्च मारेंगे तो यहाँ पे देखना H T M L colour codes के काफ़ी सारे कोड्स आ जाएंगे। तो यहाँ पे हम कोई भी कलर देख सकते हैं, ठीक है। तो देखो ये आ गया। तो यहाँ पे आपने कोई भी कलर चूज़ करना है तो आप यहाँ पे चूज़ कर, कर, कर सकते हो, ठीक है। तो सपोज़ मैंने यहाँ पे जो मेरा टॉप है उसमें मैं या एक पहले येलो कलर यूज़ करूँगा, ठीक है। ये येलो कलर मैंने यूज़ किया और इसका मैंने ये code जो है ये कॉपी किया और यहाँ पे ले आके मैंने पेस्ट कर दिया, ठीक है। ये मेरा हो गया एंड कलर पे। अब एक, अब हमने यूज़ करना है स्टार्ट कलर, ठीक है। तो स्टार्ट कलर लगाया मैंने और अब इसमें भी मैं कलर डाल देता हूँ। तो यहाँ पे मैं चूज़ करता हूँ ऑरेंज कलर, ठीक है, ये वाला चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। तो ये मैंने करा कॉपी और यहाँ पे कर दूंगा पेस्ट, ठीक है। ये लग गया ऑरेंज कलर, ठीक है। एक ऊपर मैंने लगा दिया येलो कलर, नीचे लगा दिया ऑरेंज कलर, ठीक है। तो मैं आपको शुरू में बताया था कि एंड कलर मतलब वो टॉप पे यूज़ होएगा कलर, ठीक है, और जो स्टार्ट कलर है वो बॉटम पे। तो ये ऐसे ये दो स्क्रीन में डिवाइड हो जाएगा। अब इसको डिवाइड करने के लिए भी हमने एक मेथड लगाना पड़ता है, डिवाइड किस एंगल में करना है तो वो भी हम एंगल यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम एंगल यूज़ करेंगे। एंगल में आप कोई भी सेटअप कर सकते हो। मैंने लगा दिया 450, ठीक है। तो मैंने 450 डिग्री पे एंगल पे लगा दिया, ठीक है। ये एंगल मेरा सेट हो गया, ठीक है। तो इतना काम हमारा हो गया। ये हमारी बैकग्राउंड स्क्रीन थी, ठीक है। तो अब क्या करना है, वो तो हमारा बैकग्राउंड जो है वो बन गया, ठीक है। ये एक फाइल में लग गया, ये इस फाइल में सेव है शेप नाम की, ठीक है। मतलब कि ये एक बैकग्राउंड डॉट xml file है। जब तक मैं इस फाइल को जिस अभी इसका मेन इसका बेनिफिट क्या होता है कि इस फाइल को मैं किसी भी स्क्रीन पे, मल्टीपल स्क्रीन पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। मतलब कि इसका ये नहीं होता कि आप किसी लिमिटेड एक ही स्क्रीन पे आप यूज़ कर सकते हो, नहीं, आप इसको बना के अलग से रख दो और आप अपने प्रोजेक्ट में किसी भी स्क्रीन पे इसको यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अब ये मैंने बना के रख दी अलग से एक फाइल, एक तरह का gradient मेरा बन गया, ठीक है। ये देखो, ये है इसका डिज़ाइन, ठीक है। तो ये मैंने बनाया, देखो ऊपर देखो एंड कलर था, एंड कलर में येलो था, तो देखो ये एंड जो मैंने बताया था वो टॉप पे आ जाएगा और जो स्टार्ट कलर है वो बॉटम पे आ गया, ठीक है। ये देखो इसका ऑरेंज कलर ये नीचे आ गया, ये देखो gradient बन गया। ये होता है मल्टीपल कलर यूज़ करना एक ही स्क्रीन पे। अब ये एक तरह का बैकग्राउंड बन गया, ठीक है। अब इसी कलर को हम यूज़ करेंगे अपनी स्क्रीन पे। अब ये देखो ये जो हमारी ऐप है यहाँ पे अभी तक ब्लैंक है, कुछ भी स्क्रीन नहीं है, ठीक है। तो क्या करूँगा मैं यहाँ पे, इसके मैं कर दूंगा बैकग्राउंड सेट कर दूंगा। तो बैकग्राउंड मैंने किया और यहाँ पे मैं लगा दूंगा जो मेरा gradient का कलर नाम था, मेरा gradient का नाम था बैकग्राउंड ना, ठीक है। तो ये रहा बैकग्राउंड, तो मैंने यहाँ पे यूज़ किया। अब देखो यहाँ पे आ गया वो स्क्रीन पे जो मैंने बैकग्राउंड हमारी फाइल बनाई थी, ये वाली फाइल, ठीक है। अब मैंने इसको उठा के इसी फाइल को यहाँ पे कॉल करवा दिया बैकग्राउंड के लिए, ड्रॉएबल से उठा लिया मैंने इसको, और ये देखो अब ये हमारी ऐप पे यूज़ हो गया ये बैकग्राउंड। तो देखो कैसा लग रहा है। इसका हम कलर भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। सपोज़ यहाँ पे मैं इसके कलर और चेंज कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं इसका कर देता हूँ, इसका मैं कलर सपोज कर देता हूँ ब्लू, ठीक है। ब्लू किया मैंने, ये किया कॉपी, और एंड कलर में मैं इसको ब्लू कर देता हूँ, ठीक है, ये देखो ब्लू हो गया, हो गया कलर चेंज। एक इस, एक इसमें हम यूज़ कर लेते हैं सेंटर कलर, तो सेंटर कलर भी मैंने लिया और सेंटर कलर में कर देता हूँ मैं येलो कलर। ठीक है, येलो कलर लिया मैंने, कॉपी किया और यहाँ पे कर दिया पेस्ट। तो देखो फ्रेंड्स तीन कलर आ गए। अब आगे तीन कलर, पहला था एंड कलर, एंड कलर जो टॉप पे है, सेंटर कलर था जो मेरा वो मिडल में आ गया, सेंटर का सेंटर, सेंटर का मतलब यहाँ पे सेम ही है कि ये सेंटर में आ गया, और उसके बाद स्टार्ट कलर है जो वो बॉटम पे आ गया। तो देखो तीन कलर आ गए। तो यही अब देखो मैं स्क्रीन पे जाऊँगा, ठीक है, यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यूज़ कर, बैकग्राउंड यूज़ कर रखा है, तो ये देखो यहाँ पे भी उसका चेंज हो गया। तो मतलब क्या होएगा कि जब जब भी आप इस, इस, इस जो अपने जो आपका gradient है यहाँ पे जितना भी चेंजेस करोगे ना, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे भी चेंजेस होता जाएगा, क्योंकि यहाँ पे आपने इसको कॉल कर रखा है एज ए बैकग्राउंड। ठीक है, तो देखो यहाँ पे भी स्क्रीन चेंज हो गई है। ये था इसका gradient. तो अब चलते हैं इसको करते हैं रन, फिर देखते हैं कि हमारी ऐप में ये कैसे चलता है। तो देखो फ्रेंड्स ये हमारी ऐप हो गई है रन सक्सेसफुली। तो देखो ये देखो हमने बनाया था ना gradient, ऊपर एंड कलर में ब्लू कलर था, बीच में येलो और लास्ट में ऑरेंज। तो ये एक तरह का gradient हमने बनाया। तो देखो मैंने बिल्कुल सिंपल वे में आपको समझाया, ठीक है। कोई भी डाउट हो तो मेरे को कमेंट कर देना। तो थैंक यू सो मच पूरी वीडियो देखने के लिए।